खून बढ़ाने का पॉवरफुल नुस्खा। पहला, तकिए के बिना सो जाने से कमर का दर्द कम होता है और रीढ़ की हड्डी मजबूत होती है। दूसरा, अगर आपको भूख ना लगे और भूख लगने पर खाने का भी दिल ना करे तो गुड़ का इस्तेमाल करें। तीसरा, गर्म पानी से नहाओगे तो बाल कमज़ोर होंगे। चौथा, पानी कम पीने से होठ काले होते हैं। पांचवा, जो हर रोज़ खाली पेट एक टमाटर खाता है उसके बाल कभी सफ़ेद नहीं होते। छठा, मसूर की दाल ज़्यादा से ज़्यादा खाएं, ये पेट की बीमारियों से राहत दिलाती है। सातवां, ज़्यादा लस्सी पीने से जोड़ों में दर्द की शिकायत हो जाती है। आठवां, पानी में हरी इलायची उबाल कर पीने से बुखार उतर जाता है। नौवां, ज़्यादा ठंडा पानी पीने से बुढ़ापा जल्दी आता है। दसवां, जिनका हाजमा ठीक ना रहता हो उनको हर रोज़ गन्ने का रस पीना चाहिए। ग्यारहवां, उबाले हुए पानी के साथ दवाई लेने से दवाई जल्दी असर करती है। बारहवां, खून की कमी हो जाए तो सलाद में हर रोज़ चुकंदर खाएं। तेरहवां, जो रात को ज़्यादा देर तक जागते हैं उनको पागलपन की बीमारी का खतरा होता है। चौदहवां, हफ्ते में एक बार शरीर पर तेल की मालिश ज़रूर करो, उससे शरीर में चुस्ती आती है। पंद्रहवां, केला ब्लड प्रेशर कंट्रोल करता है। सोलहवां, जली हुई जगह पर अंडे की सफ़ेदी लगा देने से छाले नहीं पड़ते। सतारवां, सरसों का साग खाने से खून की कमी नहीं होगी। अठारहवां, नींबू, अजवाइन और सूखे मेवे शुगर के मरीजों के लिए रामबाण हैं। उन्नीसवां, मछली खाने वाले लोग दिल की बीमारी से बचे रहते हैं। बीसवां, नीम का रस पीने से मुहासे नहीं निकलते। इक्कीसवां, ज़्यादा खाना खाने से दिल कमज़ोर हो जाता है। बाईसवां, हर रोज़ दही खाने से पेट की तमाम बीमारियां दूर हो जाती हैं। तेईसवां, दूध के साथ खजूर खाने से भूलने की बीमारी ख़त्म हो जाती है। चौबीसवां, खाने से पहले कोई भी एक फल खाओ, ज़िंदगी भर शरीर में कोई कमजोरी नहीं होगी। पच्चीसवां, गाय का कच्चा दूध चेहरे पर लगाने से चेहरे का रंग निखरता है। छब्बीसवां, स्ट्रॉबेरी खाने से कब्ज और सीने की जलन से निजात मिलती है। सत्ताईसवां, चटनी में काला नमक डालने से चटनी काफ़ी दिन तक खराब नहीं होगी। अट्ठाईसवां, चमेली का फूल सूंघने से गले में बलगम नहीं आती।
उनतीसवां, हंसना दिमाग में तनाव को कम करता है। तीसवां, सोने से पहले अदरक का टुकड़ा खाने से पेट बाहर नहीं आएगा। इकतीसवां, रात को पानी में इमली भिगो दें, फिर उस पानी से बाल धो लें और बादाम या नारियल के तेल की मालिश करते रहें, बाल लंबे और घने हो जाएंगे। बत्तीसवां, खजूर खाने के बाद पानी नहीं पीना चाहिए, हाजमा बिगड़ जाता है। तैंतीसवां, गाजर का इस्तेमाल करते रहने से दिल के मरीजों को फ़ायदा होता है। चौंतीसवां, तुलसी के पत्ते चबाने से पेशाब की जलन से आराम आ जाता है। पैंतीसवां, पेट की चर्बी को कुछ दिनों में पिघलाना है तो पानी में संतरे के बीज डालकर पी लो। छत्तीसवां, सुबह बासी मुंह 50 ग्राम प्याज का रस पीने से गुर्दे की पथरी टूटकर बाहर आ जाएगी। सैंतीसवां, पालक से सांस की नली और फेफड़ों की खराश दूर होती है। अठतीसवां, दही के साथ बादाम खाओ, ताकत आएगी। उनतालीसवां, ग्रीन चाय में लहसुन डालकर पीने से शरीर में ताकत आएगी। चालीसवां, ज़्यादा ठंडा पानी का इस्तेमाल करने वाले लोगों को हार्ट अटैक होता है। इकतालीसवां, कच्चा दूध हड्डियों को मजबूत करता है। बयालीसवां, पान के पत्ते चबाओ, दिमाग खुल जाएगा। तरतालीसवां, अगर चाहते हो कि जल्दी बुढ़ापा ना आए तो खाने में पिसी हुई अदरक का इस्तेमाल करें। चौवालीसवां, चावल हमेशा कम खाओ, दमे की बीमारी नहीं होगी। पैंतालीसवां, कपड़े पर दाग धब्बे लग जाए तो नींबू से धोएं। छियालीसवां, नींद ना आती हो तो रात में मखाने दूध में पकाकर खाएं और पाँव के तलवों की तेल से मालिश करें। सैंतालीसवां, मूली के पत्ते चबाने से पेट के कीड़े मर जाते हैं। अड़तालीसवां, खाने से एक घंटा पहले पानी पी लो और खाने के दौरान पानी ना पियो, पाचन तंत्र सही रहेगा। उनचासवां, चने की दाल के पानी से छः दिन तक मुंह धोएं, सांवला रंग दूध जैसा हो जाएगा। पचासवां, अगर चाय पीनी है तो खाने के एक घंटे बाद पीनी चाहिए। इक्यावनवा, अगर आपको तेजाब बनता हो और बार-बार गले में मिर्ची का टेस्ट महसूस हो तो ऐसे में खरबूजे खाओ, कब्ज और जलन में आराम मिलेगा। तो दोस्तों, आपको ये टिप्स कैसे लगे आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। यदि आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगे तो आप हमारी इस वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें, हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें। और यदि आप हमें फेसबुक पर देख रहे हैं तो आप हमारे फेसबुक पेज को लाइक और फॉलो ज़रूर करें। तो दोस्तों, फिर मिलते हैं ऐसे ही ज़बरदस्त टिप्स के साथ नई वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद। आप सभी अपना ख्याल रखना। आपका दिन शुभ व मंगलमय हो।